हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं Grazing का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज़ कैसे करते हैं। So let's start the video. Grazing का अर्थ होता है चराई, चरागा। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, the bison were grazing all around the pond. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है तालाब के चारों ओर जंगली भैंसे चर रहे थे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The bison were grazing in the distance. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है दूर दूर तक बाइसन चर रहे थे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Agriculture and grazing are the principal industries. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है कृषि और चराई प्रमुख उद्योग है। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। He reached out to take the hourglass, grazing her skin in the act. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है वो घंटे का चश्मा लेने के लिए बाहर पहुंचा, अधिनियम में उसकी त्वचा को चरा रहा था। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.